इस्राइल हमास युद के बीच लाल सागर में यमन के हूती के हमलों से हाहा कार मचा हुआ है चाहे अमेरिका हो या फिर ब्रिटेन या फिर कोई दूसरा पश्चमी देश हूती ने लाल सागर में इस्राइल की खुन्नस निकालने के लिए अभी तक किसी भी जहाज को बक्षा नहीं है और यही वज़य है कि दुनिया की टॉप शिपिंग कंपनियों ने लाल सागर से अपना कारोबार समेट लिया है लेकिन अमेरिका और अन्य पश्चमी देशों न लाल सागर में अपने युद्वपोत मालवाहग जहाजों की सुरक्षा के लिए भेजे हैं लेकिन हूती ने इन पर हमले करके या तो इन्हें भारी नुकसान पहुंचाया है या फिर उन्हें भी समुंदर में डुबो दिया यहां तक कि हूती के कबजे में अभी भी एक मा अमेरिकी जहाज लारे गो पर हमला किया है लाल सागर में लाइबेरियन जंडे वाले मिनर्वा लीजा ओइल टैंकर पर भी हूती ने हमला किया है हूती का कहना है कि लीजा ओइल टैंकर प्रतिबंधों के बावजूद इसराइल की तरफ जा रहा था इसको लेकर हूती के प्रवक्ता यायासारी ने कहा कि हूती ने भूमद्य सागर में इसराइली जहाज पर कई बैलेस्टिक मिसाइल इदागी हैं इसके अलावा लाल सागर में दो अमेरिकी डिस्ट्रॉयर पर ड्रोन हमले भी किये गए हैं इन हमलों को लेकर हूती के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल याया सारी का बयान भी आ गया है थालता इसाधदा इसाध्ता आ फ्रिःभा Londra लेगार हर बहुरी विने याया सारी का ये लियान भी आ थारा लाया हुत अध्वियर बात्य evalu एमिले इसाध्या बत्तो ब경ता Cinema विने प्र ल oni का लखर एत्वाद लाFFले इसाध्दा लेखा अश् лиमार फे करे ली विक दोफे ज आपको बता दे कि हूती के इन हमलों से पहले यमन के परधान मंतरी अब्दूल अजीज हबतूर ने लिबनानी चैनल अलमयादीन को एक इंटर्वियू दिया था जिसमें उन्होंने फिलस्तीनियों की जम कर तारीफ की थी अब्दूर ने कहा था कि फिलस्तीनियों को यमन फ्रंट पर विश्वास करना चाहिए जो उनके साथ आखरी सांस तक बना रहेगा आपको बता दे कि इससे पहले 24 मई दोहजार 24 को हूती ने अमेरिका और ब्रिटेन की आकरमक्त के खिलाफ हमले किये थे उस वक्त हूती ने आरब सागर में इसराइली जहाज MSC अलेक्जेंडर पर कई बेलेस्टिक मिसाईल इदागी थी जबकि दूसरे हमले में हूती ने यानिस जहाज पर लाल सागर में हमला किया था ये जहाज ग्रीक कमपनी इस्टरन मेडिटेरियन मेरिटाइम का था इसके अलाबा इसराइली जहाज MSC पर भी भूमद्य सागर में कई मिसाईले फायर की गई थी क्योंकि ये कबजे वाले फिलिस्तीनी बंदरगाह में प्रवेश पर लगाए बैन का उल्लंगन कर रहा था उस वक्त हूती ने कहा था कि इस जहाज पर हमला एकदम सटीक था और इस हमले से पहले इस कमपनी के तीन जहाज कबजे वाले फिलिस्तीनी बंदरगाह पर पहुँचे थे